चलिए आज जिमीकंद सूरन या Oal ki Sabji बनाते हैं। नमस्कार दोस्तों, Poonam Ki Jhatpat Rasoi में ही आपका स्वागत है। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें और अपने विचारों को ज़रूर व्यक्त करें। इसके लिए मैंने ये देखिए साढ़े सात सौ ग्राम ओल को लिया है या सूरन को लिया है, ये देखिए, और इसके छिलके को इस प्रकार से हमें हटा देना है। ये देखिए सूरन में चूँकि मिट्टी बहुत ही लगा रहता है इसके ऊपरी सरफेस पे, तो इसीलिए इसे अच्छे प्रकार से पहले इसे धो लें। और चूँकि इसमें थोड़ी चुनचुनाहट भी होती है, इसलिए हाथों में नींबू का रस ज़रूर लगा लें। और यदि बहुत सारा ओल जो रहता है या जिमीकंद या ये आपका सूरन चुनचुनी बिल्कुल नहीं रहता है, तो आप उसमें ऐसी हालत में नींबू नहीं भी लगा सकती हैं। ये देखिए इस प्रकार से मैंने टुकड़ों में ये जो सूरन है इसे काट लिया है। और अब मैं इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र करूँगी और इसे अच्छे से मैं धो लूँगी। ये देखिए इस प्रकार से मैंने इसे धो लिया है और फिर से इसे एक दूसरे बाउल में मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है। और इसमें एक छोटी चम्मच मैंने हल्दी को डाला है और आधी छोटी चम्मच नमक को डाल दिया है। और ये नींबू का रस मैंने निचोड़ दिया है। यदि चुनचुनाहट सूरन में है तो आप नींबू का रस ज़रूर निचोड़ दें और इसे अच्छे तरीके से मिलाकर चार से पाँच घंटे के लिए छोड़ दें। और यदि चुनचुनाहट नहीं है तो इसे एक घंटे के लिए छोड़ दें। चार से पाँच घंटे के बाद मैंने इसे फ्रिज से निकाल लिया है। और मसालों में मैंने पाँच से छः सूखी लाली मिर्च, आधा बड़ा चम्मच सरसों, एक छोटी चम्मच काली मिर्च और पंद्रह से सोलह लहसुन की कलियाँ और एक बड़ा चम्मच मैंने धनिया को लिया है। और इन सभी मसालों को हमें बिल्कुल बारीक पीस लेना है। ये देखिए मैंने मसालों को बिल्कुल बारीक पीस लिया है। मसाला बारीक पीसना चाहिए, तभी आपका सब्जी जो है बहुत अच्छा बनेगा और बहुत टेस्टी बनेगा। और कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल डाल दिया है सूरन को फ्राई करने के लिए। और ये देखिए मैंने सूरन को डाल दिया है। दोस्तों जिमीकंद में बहुत सारे गुण या फ़ायदे हैं। ये कोलेस्ट्रॉल के लिए, डायबिटीज़ के लिए, कैंसर से बचाव करने के लिए, वज़न और तनाव कम करने के लिए, बवासीर के लिए और गठिया का उपचार करने में ये तो रामबाण साबित होता है। गठिया के दर्द और सूजन को कम करने वाले गुण जिमीकंद में पाए जाते हैं। कुछ शोध के अनुसार गठिया के दर्द में इस सब्जी का सेवन करने से दर्द की समस्या से राहत मिल सकता है। जिमीकंद में अच्छी मात्रा में पोषक तत्व मौजूद होता है, जो कई तरह के बीमारियों के जोखिम को कम करने में सहायक होता है। ये देखिए मैंने सूरन को फ्राई कर लिया है और अब मैंने आधी छोटी चम्मच मेथी और एक सूखी लाल मिर्च को डालकर मसालों को मैंने इसमें डाल दिया है। मसालों को अब हम धीमी आंच पर फ्राई करेंगे।
दोस्तों, आंच को बिल्कुल धीमा रखना है और ये देखिए मैंने एक छोटी चम्मच से कुछ कम मैंने नमक को डाला है, क्योंकि शुरू में मैंने सूरन में नमक को डाला था। धीमी आंच पर इसे चलाते रहना है। ये देखिए इस प्रकार से। और मैंने एक टमाटर को बारीक पीस कर डाला, ये ऑप्शनल है। एक छोटी चम्मच अब हल्दी को भी मैंने डाल दिया है और इन सभी मसालों को अच्छे तरीके से हम मिलाएंगे। ये देखिए आंच बिल्कुल धीमा रखना है, नहीं तो मसाला जो है वो कढ़ाई के तली में लगना शुरू हो जाएगा। और ये देखिए तेल जो है वो छूटना शुरू हो चुका है, इसका मतलब मसाला हमारा भुनकर तैयार है। और अब इसमें मैंने सूरन को डाल दिया है और पानी को डाल दिया है। पानी अपनी इच्छा अनुसार जितना ग्रेवी रखना चाहती है उसी हिसाब से आप पानी को डालें। और अच्छे से मिलाने के बाद इसे मैं, ये देखिए एक उबाल आ चुका है और इसे मैं ढक दूंगी। ढककर मैं पाँच से छः मिनट के लिए धीमी आंच पर मैंने छोड़ दिया था, लेकिन अभी भी ये पका नहीं है, इसलिए फिर से इसे मैं ढक दूंगी इस तीन से चार मिनट के लिए। और ये देखिए बिल्कुल तेल जो है ऊपर आ चुका है। और अब चेक कर लेते हैं ये जो हमारा सूरन है ये पका है कि नहीं। ये देखिए बिल्कुल गल चुका है और ये हमारा सब्जी लगभग तैयार हो चुका है। और इसमें मैंने डेढ़ छोटी चम्मच अमचूर को डाल दिया है। आप चाहे तो इसमें इमली भी डाल सकती हैं। और इसे अच्छे तरीके से मिलाने के बाद फिर से मैं इसे दो मिनट के लिए मैंने ढक दिया था। और ये देखिए ये फाइनली ये हमारा सूरन का सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।